Hello friends, welcome to APTIWIZZ। और आज हम लोग आपके साथ क्वांट का ही जो है अगला टॉपिक वो लेके आए हैं। और इससे पहले हम इस टॉपिक के ऊपर that is SIMPLIFICATION, जिसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। SIMPLIFICATION के ऊपर दो वीडियोस हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, तो जिन लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखे हैं वो प्लीज़ उन वीडियोस को देख सकते हैं। हमारी मैथ्स की प्लेलिस्ट के अंदर आपको सारे वीडियोस हमारे अर्ली जो है मिल जाएंगे। आज हम लोग जो आपके साथ टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं that is SIMPLIFICATION PART - 3। और SIMPLIFICATION जो है जितने भी आपके पास COMPETITIVE EXAMS हैं उन सभी में आपको यहाँ से क्वेश्चन जरूर देखने को मिल जाएगा। और जितने भी हम जितने भी शॉर्टकट ट्रिक्स या जितने भी हम जल्दी से जल्दी इसमें टाइम तोड़ सकते हैं SIMPLIFICATION में, आज हम भी इस, इस, इस वीडियो के अंदर वो चीज़ जो है सीखेंगे। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का। देखिए अगर हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास three by seven divided by nine by fourteen multiply by six by eleven is equal to, यानी कि हमें इसे सॉल्व करना है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, थ्री बाई सेवन, और जब डिवाइड है तो डिवाइड को हमेशा उल्टा कर देंगे, तो ये हमारे पास आ गया fourteen by nine multiply by six by eleven. तो बहुत ही सिंपल सा था ये, इसमें कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है यहाँ पे कुछ करने की। तो सेवन से आप फोर्टीन काट रहे हैं, आपके पास कितना आ गया टू, और थ्री से आप नाइन काट रहे हैं, आपके पास कितना आ गया थ्री, और थ्री से आपने सिक्स काट दिया, कितना आ गया टू। तो टू को टू से मल्टीप्लाई कर दिया, that is four upon eleven, ये आपके पास आंसर आ गया। तो four upon eleven that is option number C, that is four upon eleven, this is your answer. जिस तरह से हमारे पास ये क्वेश्चन है उसी तरह से हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर्थ है। आ, उसमें भी हमारे पास क्या दिया गया है, देखिए three by seven multiply by nine by fourteen. अब डिवाइड को हमें उल्टा करना पड़ेगा, that is seven by five. जब कभी भी आप डिवाइड को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करते हैं तो हम हमेशा उस नंबर को उल्टा कर देते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए हम सेवन से ये फोर्टीन काट रहे हैं, हमारे पास कितना आ गया जी टू। अब देखिए इसके बाद फर्दर कोई भी नंबर हमारे पास ऐसा नहीं है जो आपस में कट सकता है। तो नाइन को थ्री से हमने डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर दिया, दिस इज ट्वेंटी सेवन, और फाइव टू ज़ा टेन, टेन को सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, that is कितना सेवेंटी। तो हमारे पास ऑप्शन आ गया ऑप्शन नंबर डी फोर्टीन अपॉन सेवेंटी। देखिए बहुत ही सिंपल टाइप के क्वेश्चन थे ये, इसमें कोई ज्यादा ट्रिक या किसी चीज की भी जरूरत नहीं थी आपको, ठीक है। तो अगर इस तरह से कोई क्वेश्चन आता है तो इजीली आप उसे सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या आता है, under root x plus twenty two is equal to under root two six zero one. तो यहाँ पे अंडर रूट में क्वेश्चन दिया गया है आपको। तो सबसे पहले हमें ये रूट तोड़ना पड़ेगा। देखिए जब कभी भी आपको स्क्वायर रूट तोड़ना है तो इसका एक शॉर्टकट ट्रिक है, और इसके ऊपर हमने स्क्वायर रूट्स के ऊपर वीडियो भी एक डाल रखा है, तो आप उस वीडियो को कंसल्ट कर सकते हैं। वैसे मैं आपको शॉर्टकट में यहां बता देता हूं। सबसे पहले जब कभी भी हमें अंडर रूट तोड़ना होता है तो हम लास्ट से क्या करते हैं, टू नंबर का पेयर बनाते हैं। टू नंबर का पेयर बनाते हैं, हम ये चेक करते हैं कि किस नंबर का हम स्क्वायर करें तो लास्ट में क्या आए, वन। देखिए अगर आप वन का स्क्वायर करें तो वन आएगा, और नाइन का स्क्वायर करें तो एटी वन आएगा। यानी कि वन और नाइन दो ऐसे हमारे पास नंबर आ रहे हैं जिनका स्क्वायर करने के बाद हमारे पास लास्ट में वन आ रहा है। तो आप वन और नाइन यहां पे लिख लेंगे।
उसके बाद जो आपके पास नंबर बच जाते हैं, जैसे आपके पास नंबर बच गया है 25, तो आपको 25 को स्क्वायर में लाई करवाना है, यानी कि आप किस नंबर का स्क्वायर करते हैं और आपके पास 26 लाई कर रहा है। देखिए अगर मैं 5 का स्क्वायर करता हूं that is 25 और 6 का स्क्वायर करता हूं तो 36, यानी कि जो 26 है और 25 और 36 के बीच में आ रहा है। देखिए बड़े नंबर को आप हमेशा क्या है भूल जाएंगे, यहां से आप 5 उठाएंगे, यहां से आप 1 उठाएंगे, या तो ये 51 का स्क्वायर है या ये 59 का स्क्वायर है। अब हमें कैसे पता लगेगा कि ये 59 का स्क्वायर है या 51 का स्क्वायर है? तो उसके लिए आप क्या करेंगे, 5 को 6 से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ गया आपके पास 30। 30 आने के बाद आप इस नंबर से इसे कंपेयर करेंगे तो 26 जो है वो 30 से क्या है, छोटा है। 26 जो है वो 30 से क्या है, छोटा है, तो छोटा नंबर जो है हमारे पास वो क्या रहेगा, स्क्वायर रहेगा। तो देखिए, तो यानी कि 51 का स्क्वायर है 2601। और नेक्स्ट देखिए हम क्या करेंगे, under root x plus twenty two is equal to कितना, 51। अब 22 इधर जाके क्या हो जाएगा, इसके साथ माइनस हो जाएगा। जब हम इसे माइनस कर रहे हैं जी तो देखिए, अ, 11 में से 2 that is 9 और यहां बच गया 4 और that is कितना 29। तो under root x is equal to 29। जब आप इस अंडर रूट को सॉल्व करेंगे, यानी कि हमें इसे सॉल्व करने के लिए दोनों साइड क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर करना पड़ेगा। तो जब हम दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो x की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 29 का स्क्वायर। 29 का स्क्वायर, यहाँ पे कोई भी वैल्यू ऐसी नहीं है जिसमें 29 का स्क्वायर दिया गया है, that is option is none of these, option number E none of these. तो आंसर is कितना, 29 का स्क्वायर। सेम इसी तरह से हमारे पास क्वेश्चन है जी, क्वेश्चन नंबर 6। अगर आप क्वेश्चन नंबर 6 की बात करें तो हमारे पास यहाँ नंबर है 1764। इसमें भी हम क्या करेंगे, पीछे से पहले दो नंबर का पेयर बनाएंगे और लास्ट नंबर जो है 4, ये चेक करेंगे कि किस नंबर का हम स्क्वायर करते हैं, उसके बाद लास्ट में हमारे पास 4 आता है। तो अगर हम बात करें तो देखिए 2 का जब आप स्क्वायर करेंगे, देखिए 2 का स्क्वायर करेंगे तो लास्ट में कितना आएगा आपके पास 4, और 8 का स्क्वायर करेंगे तो लास्ट में कितना आएगा 64। अ, यानी कि हमारे पास दो नंबर आ रहे हैं 2 और 8, तो आप यहां पे लिख देंगे 2 एंड 8। उसके बाद देखिए हमारे पास कितना है 17। अब फिर से आपको 17 जो है वो लाई करवाना है। तो 17 की अगर मैं बात करूं तो देखिए 4 4 ज़ा 16 और 5 5 ज़ा 25, तो जो 17 है वो 4 के स्क्वायर और 5 के स्क्वायर में बीच में लाई कर रहा है। बड़े नंबर को आप हमेशा भूल जाएंगे, यहां से आपने 4 उठाया, यहां से 2 उठाया, तो आपके पास आ गया 42 और एक आपके पास आ गया 48। अब हमें कैसे पता लगेगा कि ये 42 का स्क्वायर है या 48 का स्क्वायर है? तो उसके लिए हम क्या करेंगे, 4 को 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 4 5 ज़ा 20। अब हमें ये नंबर कंपेयर करना है 20 से। देखिए 17 जो है वो 20 से क्या है, कम है। 17 जो है वो 20 से कम है, अगर कम है तो हम कौन सा नंबर लेंगे, छोटे वाला नंबर लेंगे, that is 42। Now आपके पास जो क्वेश्चन बन गया under root x minus eleven is equal to कितना 42। Now under root x 11 उधर जाके ऐड हो जाएगा, 1 और 2 3, 4 और 1 5, यानी कि 53 का अंडर रूट X is equal to fifty three तो जब आप इसे तोड़ेंगे तो आपको स्क्वेयरिंग करनी पड़ेगी दोनों साइड। जब आप स्क्वेयर करेंगे तो x की वैल्यू आपके पास आ जाएगी 53 का स्क्वायर, 53 का स्क्वायर। तो 53 का स्क्वायर ऑप्शन नंबर बी हमारे पास जो है इसका राइट आंसर जो है वो आ रहा है, राइट। तो हम क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो सॉल्व हो गया, क्वेश्चन नंबर फोर्थ सॉल्व हो गया, क्वेश्चन नंबर वन एंड सेकंड। अब आप ये क्वेश्चन देखिए, थर्ड एंड फिफ्थ क्वेश्चन। देखिए आपको SIMPLIFICATION के अंदर कभी भी अगर मिक्स्ड नंबर का क्वेश्चन बनता है, जैसे ये दोनों जो है वो मिक्स्ड नंबर के क्वेश्चन है और ये एडिशन और सब्सट्रैक्शन मिक्स्ड है दोनों में, तो ये क्वेश्चन काफी ज्यादा आसान रहते हैं हमारे लिए। आपको करना क्या है, देखिए आपको इनको सॉल्व करने के लिए क्या करना होगा, सिंपल सा फंडा है कि जो ये होल नंबर आगे हैं जैसे टू, वन और थ्री, तो जो इनके साथ साइन लगे हैं उनके साथ वैसा कर दीजिए, यानी कि टू प्लस थ्री हमारे पास फाइव हो गया और five minus one that is four, यानी कि होल नंबर में हमारे पास क्या आ गया, फोर आ गया। अब बचा कितना हमारे पास, देखिए four by five minus three by eight plus one by two. अब हमें इसे सॉल्व करना है, तो देखिए यहाँ पे हमें अब इसका एलसीएम लेके सॉल्व करना है। अगर आपको एलसीएम नहीं ला, नहीं आ, निकालना आता है तो इसके ऊपर भी हम लोगों ने एक वीडियो डाला है, तो एलसीएम पार्ट वन आप वो चेक कर सकते हैं, उसमें आपके बेसिक जो है एलसीएम के वो सारे क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो देखिए फोर, एट और टू, क्या तरीका बताया था मैंने शॉर्टकट एलसीएम निकालने के लिए। देखिए फाइव, एट और टू में आपको ये चेक करना है कि सबसे बड़ा नंबर क्या है। तो सबसे बड़ा नंबर हमारे पास है एट। क्या एट टू और फाइव से डिवाइड होता है? नहीं होता है। अगर डिवाइड होता तो वही नंबर हमारे पास एलसीएम होता, लेकिन जो एट है वो टू और फाइव से डिवाइड नहीं हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, हम तब तक टेबल पढ़ेंगे जब तक हमारे पास कोई ऐसा नंबर ना आ जाए जो इन तीनों को डिवाइड करता हो, यानी कि एट का टेबल पढ़ेंगे। तो एट वन जा एट, एट टू जा sixteen, then thirty two and then last forty. देखिए फोर्टी जो है फोर्टी टू को भी काट रहा है, एट को भी काट रहा है और फाइव को भी काट रहा है, यानी कि जो हमारा एलसीएम आ गया that is कितना, फोर्टी। अब अगर तो देखिए यहां ऑप्शन में आपके पास यहां ऑप्शन फाइव होता तो हमें डायरेक्टली पता लग जाता कि इन दोनों में से आंसर एक है, क्योंकि देखिए फोर होल नंबर में फोर तो आएगा ही आएगा। अगर होल नंबर में फोर आ रहा है तो डेफिनेटली आपका आंसर यही होने वाला है। लेकिन हमें क्रॉस चेक करना है तो हम कंप्लीटली इसे चेक कर लेते हैं। तो फाइव को फोर्टी से डिवाइड किया हमने एट, एट फोर जा कितना हमारे पास थर्टी टू, माइनस एट को हमने फोर्टी से डिवाइड किया हमारे पास आया फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, नेक्स्ट प्लस है तो टू है, टू को इसके साथ किया हमने तो कितना है हमारे पास ट्वेंटी, और इधर होल में हमारे पास क्या है फोर। अब इस पूरे को ऐड कर लेंगे two and this that is fifty two minus कितना फिफ्टीन अपॉन कितना हमारे पास फोर्टी, होल में हमारे पास आ गया फोर। तो बारह में से पांच गए सात, चार में से एक गया तीन, सैंतीस, तो four whole thirty seven upon forty, option number B, this is your right answer. अगर कभी भी मिक्स नंबर का क्वेश्चन आए तो आप उसे इस तरह से सॉल्व करें, यानी कि मिक्स नंबर को कभी भी फ्रैक्शन में कन्वर्ट ना करें, क्योंकि वो आपको कंपटीशन में क्वेश्चन बहुत ही लेंथी ले जाएगा। अगर आपके पास ऑप्शंस कुछ अलग दिए हों, देखिए कंपटीशन एमसीक्यूज कभी भी टफ तब बनते हैं अगर आपके ऑप्शंस बहुत ही क्लियर हों।
फॉर एन एग्जाम्पल अगर यहाँ पे पाँच दिया होता, ये तो तीन तीन ही है, तो आपको डेफिनेटली यहीं से क्लियर हो जाता है एक स्टेप से कि आंसर जो है वो बी होने वाला है। जैसे यहाँ पे अगर हम बात करें, देखिए छह और पाँच ग्यारह, ग्यारह में से आपको तीन माइनस करने हैं, तो अगर इलेवन में से आप थ्री माइनस करते हैं दैट इज एट। अब देखिए एट यहाँ पे एक ही ऑप्शन है डी, तो डेफिनेटली देखिए अगर एट से बड़ा होगा, अगर एट से यहाँ पे बड़ा होता तो एक नंबर हमें वो चेक करना पड़ता, बट यहाँ पे एट से बड़ा कुछ भी नहीं है, तो definitely answer is your D option, that is eight whole seven by sixteen. कोई जरूरत ही नहीं आगे करने की। फिर भी मैं आपको लिए एक बार इसको प्रूफ भी करके दे देता हूं। तो देखिए छह और पांच ग्यारह माइनस तीन दैट इज आठ, तो ये तो क्लियर ही है हमारे पास। अब हमारे पास बचा है तीन बटा आठ माइनस एक बटा सोलह जमा एक बटे आठ। अब मैंने कहा था कि सबसे बड़ा नंबर चेक कीजिए, इस क्वेश्चन के अंदर सबसे बड़ा नंबर है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन एट और एट दोनों से डिवाइड होता है। इट मींस हमें इसे छेड़ने की जरूरत नहीं है, एलसीएम हमारा कितना होने वाला है, सिक्सटीन होने वाला है। Now eight divided by sixteen is two, two को थ्री से मल्टीप्लाई किया, थ्री टू जा six, minus one, sixteen divided that is one, और eight and that is your क्या टू। तो देखिए सिक्स और six plus two eight minus one seven, तो डेफिनेटली जो आंसर आया eight whole seven by sixteen, this is your answer. तो मिक्स नंबर का क्वेश्चन अगर आपको कभी भी मिलता है तो आप इस तरह से उसे क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी आप लोग। नेक्स्ट हमारे पास है जी seventh question. Seventh question again mix number का क्वेश्चन है। Two whole one by seven minus three whole one by four plus two whole two by seven. अब देखिए इस क्वेश्चन को करने के लिए जैसे मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताया था, हम क्या करेंगे, जो होल नंबर्स है उनको ऐड कर देंगे। देखिए थ्री और टू फाइव और फाइव सॉरी टू और टू फोर, फोर में से थ्री चले गए वन, तो आपके पास जो आंसर होना चाहिए वो वन होल में होना चाहिए या फिर टू होल में हो सकता है, यानी कि वन से नीचे नहीं हो सकता, टू होल हो सकता है, टू से ऊपर होने के चांसेस बहुत ही कम है। तो यहाँ पे देखिए एक तो हमारे पास six whole five by fourteen है, ये ऑप्शन बाहर हो गया, four whole five by fourteen option बाहर है, seven whole eleven by fourteen ये ऑप्शन भी बाहर है, या तो ऑप्शन नंबर सी है या फिर ऑप्शन नंबर ई है। ज्यादातर कंपिटेटिव एग्जाम्स में आईबीपीएस को छोड़ के आपके पास चार ही ऑप्शन रहते हैं, और तो फिर उसमें तो उस केस के अंदर तो नन ऑफ these उड़ ही जाएगा, तो maybe maybe question number और पार्ट नंबर सी जो है वो ऑप्शन हो सकता है मे बी, बट हम इसको एक बार क्रॉस चेक कर सकते हैं श्योर शॉट के लिए। तो देखिए टू और two four minus three that is one, तो one whole one by seven minus one by four plus two by seven. अब हम जो है इस पार्ट को सॉल्व कर लेंगे, राइट। तो देखिए अगर आप सेवन और फोर का एलसीएम लेते हैं तो हमारे पास आएगा ये ट्वेंटी एट, तो सेवन को ट्वेंटी एट से दैट इज फोर, और यहां पे आ गया आपके पास seven plus seven four, four और टू एट, तो आठ और चार बारह, बारह में से सात गए यानी कि पांच, सात पांच बारह। अब आपके पास जो आंसर आ रहा है four, that is one whole That is one whole five by twenty eight. तो हमारे पास जो ऑप्शन बन गया दैट इज क्या, नन ऑफ दीज। ये चांस हो सकता था, ये चांस हो सकता था, मैंने जैसे कि आपको ऑलरेडी कहा। अब अगर हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं, देखिए इस क्वेश्चन के अंदर अगर आए हम तो three and one four minus two that is two, यानी कि आपके पास होल नंबर में तो टू ही होगा। तो टू एक ही एक ऑप्शन आपके पास टू वाला ये है और एक ऑप्शन आपके पास थ्री, या तो टू या थ्री, इन दोनों में से कोई एक आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए बाहर है, ऑप्शन नंबर बी बाहर है। तो अगर हम इनका एलसीएम लें that is two by five minus five by seven plus seven by ten. अगर आप इसका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आपके पास सेवेंटी आएगा। फाइव से सेवेंटी को अगर आप डिवाइड करते हैं तो आपके पास फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, ठीक है, चौदह पंजे सत्तर, राइट, सात तो यहाँ से दस, तो यहाँ आ गया आपके पास पचास और सेवन फोर्टी नाइन, तो सात सत्तर माइनस पचास अपॉन सेवेंटी, तो ये हमारे पास आ गया जी seven upon twenty seven upon twenty, that is two whole twenty seven upon seventy. तो right answer is your C option. तो कभी भी अगर आप लोगों को मिक्स नंबर के क्वेश्चंस मिलते हैं तो आप मिक्स नंबर के क्वेश्चन हमेशा इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, आपको काफी आसानी रहेगी। आप इसको कभी भी फ्रैक्शन में कन्वर्ट ना करें, फ्रैक्शन में अगर आप कन्वर्ट करते हैं तो कैलकुलेशन आपकी लेंथी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो one by five multiply by five by seven, divide को उल्टा कर दीजिए, multiply by seven by six. देखिए सेवन से सेवन कट गया, फाइव से फाइव कट गया, one by six, one by six option number C, one by six. Same question आपके पास यहाँ पे है, five by six multiply by nine by eight multiply by three by five. Five से फाइव कट गया आपका, राइट। अब थ्री से सिक्स कट गया टू, तो nine by sixteen, nine by sixteen option number C. उसी तरह अगर आप यहाँ की बात करें तो बारह छियानवे जो है वो थर्टी सिक्स का स्क्वायर होता है। अगर आप इसको इधर लेके आएंगे तो ट्वेल्व इसमें ऐड होंगे, दैट इज फोर्टी एट। अब फोर्टी एट जब एक्स अंडर रूट एक्स है तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो हमें स्क्वायर करना पड़ेगा दोनों तरफ, तो यानी कि फोर्टी एट का square option number B is your right answer. उसी तरह अगर हम यहाँ की बात करें तो twenty five multiply by one by five that is ten by five, क्योंकि पॉइंट हटाएंगे, minus zero point five. BODMAS के अकॉर्डिंगली पहले हमें ये सॉल्व करना पड़ेगा, ट्वेंटी फाइव से फाइव को काटेंगे, हमारे पास आएगा फाइव, फाइव टेन ज़ा फिफ्टी माइनस जीरो पॉइंट फाइव, तो your answer is forty nine point five. तो this is your answer, right. तो ये था हमारे पास आज का सेशन। इस सेशन के अंदर हमने SIMPLIFICATION के तीन पार्ट जो हैं वो आप लोगों के साथ डिस्कस किए हैं, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री। अगर आप लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री आप तीनों वीडियोस जो हैं वो देख सकते हैं। आप इंडियन पॉलिटी सीरीज में, सॉरी इंडियन मैथ की सीरीज जो है हमने यहाँ पे प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां पे आपको मैथ्स के बाकी टॉपिक्स के ऊपर भी वीडियो मिल जाएंगे। तो इस टॉपिक के साथ पार्ट थ्री के साथ हमने SIMPLIFICATION का पूरा चैप्टर जो है वो कंप्लीट किया है और इसमें जितने भी SIMPLIFICATION के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो सारे हमने इसमें कवर किए हैं। होप आप लोगों को ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये सेशन पसंद आया है तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि और ऐसे वीडियोस वो आप हमारे चैनल पर देख सकें। Thanks to be the part of APTIWIZZ. जय हिंद, जय भारत।